वीडियो में हम जानेंगे कि State highway किसे कहते हैं, national highway किसे कहते हैं और expressway किसे कहते हैं और इनको कौन बनाता है और इसकी देख रेख कौन करता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे State highway के बारे में। तो आपको बता दें जो State highway है उसको राष्ट्रीय लोक निर्माण विभाग द्वारा बनाया जाता है, यानी राज्य सरकारों द्वारा बनाया जाता है, जिसे इंग्लिश में हम स्टेट पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे आपको बता दें कि जो State highway होता है इसको, इसका काम है यानी जो राज्य के अंदर जो ज़िले हैं उनको, उन ज़िलों को जोड़ना है। राज्य, शहर, ग्रामीण, ठीक है, जो कस्बे होते हैं उनको जोड़ने का काम कौन करता है, State highway। अब यहाँ पे State highway का ये फ़ायदा है कि यहाँ पे कोई एग्जिट पॉइंट और जो है कि एंट्री पॉइंट का कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंट्री पॉइंट का मतलब होता है कि इस रोड पे एंटर करना और एग्जिट पॉइंट का मतलब होता है इस रोड से बाहर जाना। तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये रोड जो है कि खुला हुआ होता है, तो आप कहीं से भी इस रोड पर आ सकते हैं और इस रोड से कहीं भी आप जा सकते हैं। तो इसमें हमेशा जो है कि टू लाइन का रोड ये बनाया गया होता है। अगर मान लीजिए आप यहाँ पे जा रहे हैं और यहाँ पे अगर आपको टर्न लेना है तो आप आराम से ले सकते हैं, इसमें कोई बीच में डिवाइडर नहीं होता है, ठीक है। तो आप जो है कि इस तरह से आप यहाँ पे आ जा सकते हैं आराम से, क्योंकि ये अच्छा रोड बनाया जाता है तो इस पर कोई भी वाहन जो है कि ठीक ठाक चलाया जा सकता है। अब आप समझ गए होंगे State highway किसे कहते हैं, लेकिन अब हम बात करेंगे national highway के बारे में, यानी राष्ट्रीय राज्य मार्ग के बारे में। अब आपको बता दें कि इसको जो बनाता है national highway authority of India द्वारा बनाया जाता है, यानी सड़क सड़क परिवहन राज्य मंत्रालय द्वारा इसको जो है कि बनाया जाता है। अब इसका काम ये है कि जो स्टेट है, एक स्टेट को दूसरी स्टेट को मतलब जोड़ने के लिए इस जो है कि national highway को बनाया जाता है। जो है कि इस पे जो गाड़ियाँ हैं काफ़ी स्पीड से जो है कि चलती हैं, लेकिन इसमें एक ये दिक्कत है कि इसमें जो है कि एंट्री पॉइंट एग्जिट पॉइंट का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अब ये जो लाइन होती है, ये जो national highway होता है वो होता है फोर लाइन का, हमेशा ही फोर लाइन का बनाया जाता है, यानी दो जो जो है कि दो लाइन जाने वाली और दो लाइन आने वाली। तो अब आपको बता दें कि जो यहाँ पर अगर इस रोड पे एंट्री करना है तो इसमें कहीं कहीं भी जो है कि एंट्री पॉइंट बना होता है जहाँ से आप जो है कि इस रोड पर एंटर कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है कि थोड़ा आगे कहीं कहीं बना होता है जिससे इस रोड से हम बाहर, मान लीजिए अगर हम इस रोड पे जा रहे हैं और हमें बाहर जाना है तो यहाँ से अगर हमने जो है कि एग्जिट नहीं लिया तो हमें बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे एग्जिट पॉइंट इसमें बहुत ही कम होते हैं क्योंकि highway है, ठीक है, तो लंबा रोड होता है। अगर यहाँ से हमने एग्जिट नहीं लिया तो हमें बहुत ही दूर जाना पड़ेगा, लगभग दस किलोमीटर दूर हमें जाना पड़ सकता है, तब हम यहाँ पे टर्न ले पाएंगे, यानी मुड़ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कि चार जो चार लाइन का होता है, तो दो लाइन जाने वाली होती है, दो लाइन आने वाली। अब यहाँ पे समस्या क्या होती है कि यहाँ पर जो इसका जो साइड का होता है उसको जो डिवाइडर होता है, डिवाइडर थोड़ा ऊंचा बनाया जाता है, पत्थर का बनाया जाता है, तो इसमें जो है कि आप टर्न नहीं ले सकते हैं। तो आपको अगर मुड़ना है तो इसमें जो है कि आपको एग्जिट पॉइंट से जाना पड़ेगा, तभी आप मुड़ पाएंगे। तो आप कभी भी ध्यान दीजिए, अगर आप national highway पे जा रहे हैं तो अगर आपको मुड़ना है तो आप ज़रूर ध्यान इस बात की दीजिए कि जो है कि एग्जिट पॉइंट कहाँ है, आप वहीं से मोड़ लीजिए, अन्यथा आपको जो है कि 10-12 किलोमीटर आगे जाना पड़ेगा, तभी आप जो है कि मुड़ पाएंगे, ठीक है। तो इसको national highway authority of India द्वारा बनाया जाता है, यानी राज्य सरकार और केंद्र सरकार द्वारा इसको मिलकर बनाया जाता है। तो आप समझ गए होंगे नेशनल जो है कि highway किसे कहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब एक्सप्रेस expressway की, ठीक है। expressway जो है कि हमेशा 8 लाइन का बनाया जाता है। अब इसमें जो है कि 4 जाने वाला होता है और 4 आने वाला। लेकिन आपको बता दें इस पे जो गति होती है ना 120 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से वाहन चलाया जाता है। इसको इसीलिए बनाया जाता है कि जो है कि यात्रा कम से कम समय में हो सके, ठीक है। तो काफ़ी स्पीड से इस पे जो है कि वाहन चलते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो है कि एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट यानी टर्न लेने की जो है बहुत बड़ी दिक्कत है, क्योंकि इसमें जो है कि बड़ी बड़ी दीवारें इस रोड के जो है साइड में बड़ी बड़ी दीवारें मतलब बना दी जाती हैं, डिवाइडर बना दिया जाता है, क्योंकि इतनी स्पीड से वाहन चलता है। अगर मान लीजिए कोई जानवर अगर आ जाए तो इसमें दुर्घटना भी हो सकती है, इसलिए जो है कि डिवाइडर बनाया जाता है इसके आसपास, यानी बगल बगल में डिवाइडर बना दिया जाता है। अब मान लीजिए कि आपको कहीं मुड़ना है तो यहाँ पर मुड़ने वाली समस्या बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये expressway, expressway मतलब सुपर फास्ट, आपने ट्रेन देखा होगा, सुपर फास्ट जो ट्रेनें होती हैं बहुत ही कम रे जो स्टेशन है वहाँ पर रुकती हैं। तो सेम वो भी है expressway. तो यहाँ पे जो गाड़ियाँ हैं वो जो स्पीड में जाती हैं तो इसका मुड़ने का जो टर्न लेने का तरीका है वो अलग है। तो अगर मान लीजिए आप यहाँ से इधर से जा रहे हैं, आप इधर से जा रहे हैं, अगर आपको इस लाइन पे आना है यानी आपको इधर जाना है तो आपको यहाँ करना पड़ेगा कि आप इस लाइन से जा रहे हैं तो यहाँ से मुड़ेंगे और यहाँ से आएंगे और यहाँ पहुँच जाएंगे इस लाइन पे। तो आप देख पाएंगे कि कुछ इस तरह से जो है कि यहाँ पे टर्निंग पॉइंट बना रहता है। और अगर मान लीजिए कि आप यहाँ पर जो है कि यहाँ से जा रहे हैं और आपको इस लाइन में जाना है तो आप यहाँ से आएंगे और यहाँ से घूमेंगे और यहाँ से आके यहाँ से फिर जाएंगे। तो यहाँ जो है कि expressway पे ये टर्निंग पॉइंट जो है कि काफ़ी दूर दूर पर बने होते हैं, बहुत ही कम ही होते हैं, ठीक है। तो आप कभी भी expressway पे जाएं तो वहाँ पर जो है कि इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दें कि यहाँ मुड़ने का जो है तरीका कुछ अलग होता है, क्योंकि स्पीड में होती है तो इस कुछ इस तरह से बनाया जाता है घुमा घुमा के टर्निंग पॉइंट कि किसी की भी स्पीड से जो है कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आप समझ गए होंगे expressway किसे कहते हैं। इसको भी नेशनल अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा यानी सड़क परिवहन राजमार्ग द्वारा जो है कि बनाया जाता है और नेशनल expressway अथॉरिटी जो है कि इसकी देख रेख करती है। वैसे आपको बता दूं कि देश में अभी तक जो national highway है सबसे बड़ा यानी N H N H forty four, N H चौवालीस, जैसे national highway 44 जो कि श्रीनगर से कन्याकुमारी तक फैला हुआ है, सबसे बड़ा आज तक का जो national highway है जो है कि एन एच फोर्टी फोर है।